अच्छा तो आप यहां बैठे हो भीया तुने ढूंड लिया मुझे आप बैठ यहां तुझे याद है यहोव ने कहा था हम से कि उसने धर्दी के सब देशों में से अपने लिए हमें पवित्र राष्ट चुना है ताकि हम उसके अपने लोग और हमेशा के लिए उसकी खास जागीत बन जाए हाँ, इस देश में आने से पहले उसने मूसा की जरीए ये बात कही थी हाँ, यहाँ आने से पहले उसने कहा था हम से कि तुम कनानियों की सारी मूर्थे नश्ट कर देना पर आज तो लोग और भी जादा मूर्थों को पूझ रहे हैं, है ना? जहां देखों, वहाँ लोग उने छूटे देवताओं की वेदियां खड़ी कर दी हैं पर आप अपना काम अच्छी तरह कर रहे हो मगर कोई नहीं सुनता मेरी मैं तो सुनती हूँ क्यार मेरे लिए तो आप भविश्वक्ता एलिया जैसे हो मुझे नाज है आप पर भविया पता नहीं यहोवा ने क्या देखा मुझ में ऐसा नहीं है, आप हमेशा यहोवा की बात मानते हैं और हम सब को आप पर फक्र है योना योना हाँ, हाँ प्रवो जाओ, उस बड़े शहर निन्वे कोचा और उसे सजा सुना क्योंकि मैं उसकी दुष्टा को अन्देखान नहीं कर सकता हूँ नीन में नीन में जा वो तो मौं की सजा के लाएक है ठीक कह रहा है समझ नहीं आप जिए महां क्यों जा रहे उन्हें समझाना पड़ेगा बेटा चलो खाना खा लेते हैं मुझे भूख नहीं लग रहे वो तो उन्हों तो तब से बात ही नहीं कर रहे तेरे भाई नादान है यो ना सुबह सुबह तो उन्हें जो खबर दी है न उसे सुनकर वो परिशान है वैसे कुछ कहा उन्हें इजलिया को इस बात का डर है कि वो मेरी खाल खीच लेंगे वो तो कह रहा है कि मच जाओ और मरने दो यहोवा के हाथ हो एबेर तो कहता है वो मेरी हरगिस नहीं सुनेंगे तुम्हें क्या लगता है अगर यहोवा नीनमे के लोगों को मारना ही चाहता है तो मुझे क्यो भेज़ता वहाँ पर एबेर भी सही कहता है वो क्यों सुनेंगे जब इसराईली नहीं सुन रहे हैं फिर भी यहुवा उन्हें बार बार चेतावनें देता है पर आप ही बताओ, आज तक तो यहुवा ने किसी नभी को पराय देश में नहीं भेजा तो फिर वो अब क्यों भेज रहा है योना मैं इस बारे में नहीं जानता पर मैं इतनों जुरूर जानता हूं कि अशूर जैसे देश का नियाय करने के लिए यहुआ ने आज तक अपने किसी नभी को ने भेजा लेकिन अगर यहुआ तुझे भेज रहा है तो तुझे जाना चाहिए इसके पीछे ज़रूर कोई वजा होगे बस उस पर भरोसा रख भाया भाया देखो मैं अंजीर नहीं हूँ इनके ठिकिया बनाओंगी आपके लिए काश मैं भी आपके साथ चल पाती इजलिया को इस बात का डर है कि वो मेरी खाल खीच लेंगे आप बना बताए कहां जा रहे हो यू अन्ना तू अंदर जाए अरे खाने की चीज़े तो ले जाओ नीन्वे में खाओगे क्या आप नीन्वे नहीं जा रहे क्या बताओ ना नहीं मैं तर्शीश जा रहा हूँ नहीं भाया नहीं आप वहां नहीं जा सकते यहुवा ने तो आपको नीन्वे जा रहा हूँ नहीं जा रहा मैं नीन्वे, मुझसे नहीं होगा लेकिन भाई आप तर्शीश में जाके क्या करोगे, कब लोटोगे वहाँ से मुझे नहीं पता, शायद कभी नहीं कभी नहीं, तो फिर नीन्वे कौन जाएगा, उन्हें यहोवा का संदेश कौन देगा मुझे नहीं पता, यहोवा को जो करना होगा वो करेगा पर मुझसे नहीं होगा, मुझमे इतनी हिम्मत नहीं है यहोवा को भी मेरी जरुवत नहीं है पर हमें तो आपकी जरुरत है, आप नभी हो यहोवा की और एलिया हो मेरे लिए, भूल गये? नहीं मैं कुछ नहीं तु घर जाए ओनना अपना ख्याल रखना लेकिन अगर यहुआ तुझे भेज रहा है तो तुझे जाना चाहिए बास उस्पर पर लशारक पर जाए बास जाए कर दो दो, आचाय जो। झाल भाल वो देखो मैं मेरे कुदा पाल जरहो रस्या कसो जल्दी नीचे के दर्माजने पंद गलो पकरगे नेको सब्सक्कतु ये जलो देखो जगितरो लारो गितरो! पानेर, पानी भर्दा जा रहा है, सारा समान समुद्र में फेर दो, चल्दी, सारा दस्वारा, अब नहीं बचेंगे, ये देव्दाव को कहर है, पार, बिश्मार, बलकार, रहन कर, वो मुसादिर कहा है, वो नीचे है, नीचे, ऐसे वक्त में तू सो रहा है, वो अपने देव्दा को पुकार, क्या पता सचा परमेशन हमारी सुन ले, और हमारी जान बच जाए, आओ, किस की आड़ा ले, और देखेगी किस की वजा से ये आफ़त आई है, इसकी वजा से, बता, यह बता पर क्यों आई है, जो कुछ हो रहा है, मेरी वज़े से ही हो रहा है, सचा परमेश्वर, मेरी वज़े से ही ये कहर लाया है, तु केज देश का है, होल कहा से आया है, बता, किस शाथी का है तू, मैं कीबरी हूँ, मैं स्वर्ट के परमेश्वर, यहोवा की उपासना करता हूँ, जिसने समुन्दर और धर्ती को बनाया है, मैं उसका, मैं उसका भवश वक्ता था, तेरा कसूर क्या है, यहोव अने मुझे नीनवे जाने को कहा था, पर मैं उससे दूर भाग रहा हूँ, बता हम तेरा साथ क्या करे, ताकि समुन्दर शान्थ हो जाए, बता हो मैं, मुझे उठा कर समुन्दर में फेग दो, तक समुन्दर शान्थ हो जाएगा, मैं जाता हूँ, यह भैक कर तूपान मेरी वज़े से तुम पर आया है, फेग दो इसने, बागल हो क्या, अगर हमने यहोवा के नवी को मार डाला तो वो हमें नहीं बख्षेगा, यहोवा इसे नीन में फेजना चाता है, अगर हमने इसे फैक दिया, तो यहोवा का तुरोच बढ़ जाएगा, सब के साब आपने चक पूट हो, और जहाँ सबादो, बोट देखो, किनारा नजर आरा है, जल्दी हाँ चलाओ, जल्दी, कोई फाइदा नहीं, डोना की बाद मान लो, उसे फैद लो, हे यहोवा हम पर दया कर, इस आदमी की वज़े से हमें नाश मत कर, ना हमें निर्दोश के खून का दोशी ठैरा, क्योंकि हे यहोवा तू वही कर रहा है, जो तू जातान उसने हमारे लिए अपनी जान दे दी, हमारे देवताओं ने कोई मुदद नहीं की, यहोवा ने हमारी जान बचाई, चलो उसे वदीदान चड़ाए, नोचाई हुआ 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 है, मेसिनो के जड़ के पहुआ है, अब मेरा क्या होगा हे यहोवा कबर की गहराईों से मैं तुझे पुकारता हूँ मेरे खुदा मेरी आवास सुन तुने मुझे अपनी नजरों से दूर कर दिया है अब मैं फिर कभी तेरे पवित्र मंदर को नहीं देख सकूँगा काश मेरी ब्रादरा तेरे पास पहुचे मैं तेरा धन्यवाद करूगा और तुझे बलीदान चड़ाऊंगा जो मन्नत मैंने मानी है उसे पूरा करूँगा बल्बचा चप्राइ म समय देख सकूँगा अजर मिर्ण दो दो रादरे कर दोगा प्रणी कि उसे देख सब्सक्राइब युचे उ सब्सक्वाद कर दो डंस्कूट तुम्हारा नाम क्या है? उस तरफ से पकड़ो, इसे घर ले चलते हैं पापा कह रहे थे कि आप एक नभी हैं हाँ मैं नभी था क्या आपको एक मचली ने निकल लिया था? हाँ मचली ने आपको क्यों निकला? क्योंकि मैं समुंदर में था आप समुंदर में क्यों थे? मैं जहास पे था फिर समुंदर में आ गया आप जहास पर क्या कर रहे थे? मैं यह गोव से दूर भाग रहा था क्या मचली के पेट में आपको डल लगा? हाँ तो क्या आपने प्रात्ना की? बहुत आप यहोव से दूर भाग रहे थे तो उससे प्रात्ना क्योंकि क्याहिए क्योंक प्रात्ना क्या है बहुत बाबा, देखो कौन आया है, बाहर आओ भाईया छोटी मुझे लग आप कभी नहीं लोटोगे मैं आपको कभी नहीं देख पाऊंगी माफ करना मैंने तुम्हारा दिल दुखाया बाबा हर दिन आपके लोटने का इंतजार कर रहे थे कहते थे आप जुरूर आओगे ये क्या हुआ भाईया एक मचली ने? ये कैसे हो सकता है? ये जलिया ये एक चमतकार था यहुआ ने बचाया इनको अब आगे क्या करोगे भाईया? मुझे नहीं बता रात बहुत हो गई है अब आराम करते हैं कल सुबह बात करेंगे मुझे माफ कर दुभिया जाते वक्त मैंने आपको कितना कुछ कह दिया था मुझे बहुत अफसुआ इसा नहीं है इजलिया तेरी कोई गलती नहीं तर्शीश जाने का फैसला मीरा था परिशान मत हो हम खुश हैं कि आप लोट आए ओ, शुक्रिया, शुक्रिया मुझे आप यहापनाज है अब सोजा बेटा बाबा हाँ बोलो बाबा, मैं उन नाविकों को भुला नहीं पा रहा हूँ उनकी आखों में डर था उनका सब कुछ डूब गया पता नहीं वो लोग जिन्दा है या नहीं सब मेरी वज़े से अग्या तोड़ने से ना सिर्फ हमें नुक्सान होता है बलकि दूसरों को भी हम उनके लिए प्रात्ना करेंगी योना बाबा, क्या यहोवा मुझे आगे कोई काम देगा यहोवा ने तुझ पे रह्म किया योना तू जिन्दा लोटा आया फिल्हाल यही बहुत है बाबा मुझे माफ करते कोई बात नहीं बेटा हम सब गलतियां करते हैं अब चिंता मत कर, सोजा योना हाप रभो मुझे माफ करते मुझे माफ करते जा उस बड़े शहर नीनवी को जा और उसे वो संदेश सुना जो मैं तुझे बताता हूँ जरूर जरूर शुक्रिया मैं वहाद जरूर जाओंगो मेरे मालिक यहुआ तेरे साथ रहे मेरे बच्चे उसने गहरे समुंदर से बचा लिया तो आने वाली हर मुश्किल से भी बचा लेगा भाया भाया आपके लिए अंजीर की टिकिया बनाई है मैंने शुक्रिया योणना निन्वे पहुँचने में कितने दिन लगेंगे अगर सब कुछ ठीक रहा तो करीब 40 दिन प्रेश वाली हर में पहाँ अंजीर की बचा अंजीर me झाल वो दस्तार है झाल झाल वैसे तुम जा कहा रहे हो नीनवे अच्छा हाँ मैं वहीं से आ रहा हूं मैं भोड़े बेचने गया था पर एक बात कहूं मैं खुश हूं कि मैं घर लोट रहा हूं वहां संभल कर रहे हैं ना भाई सब यही कह रहे हैं वैसे शहर कैसा है शहर तो बहुत बड़ा है पैदल घूमने में सोच लो करीब तीन दिन लग जाएंगे तुम्हें पर उनके जैसे रत दुनिया में कहीं नहीं मिलेंगे और घोड़े उनका तुम्हें दिवाना हो गया लोग कैसा हैं वहां के लोग युद के देवताओं को बूजते हैं तुम सोच भी नहीं सकते कि वो कैसे लोग हैं लड़ना मारना काटना पस यही हैं उनका काम बताने के लिए शुक्रिया अरे तुम तो डर गए चिंता मत करो अपने काम से काम रखना बस और हाँ लोगों से उलजने की कोशिश मत करना किस काम से जा रहे हो वहाँ मैं एक नभी हूँ यहोवका वो मुझे उन लोगों को सजा सुनाने भेज रहे अजय को अजय करना है हुआ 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 और पता याहा हुआए भाहा हुआए पाई पुल्पुा सकत शरा प्राइब। पर्शे वही क्या अदो है जाल — अधर, बाए पढ़े, हुआ इस बिल्धे कहाती है अधर वही कहा अधरा है कहा है इद्र भी तेक्स हो आपको शर्मार के शचयां कर दो, कर दो एक है. कर दो. युराह कर अधे. यह कर दो. यह कर दो. सहे हो एम एम सावी लोग कैसे हमागे? जुद के देवताओं को पूछते है तुम सोच भी नहीं सबते कि वो कैसे लोग है बस चालिस दिन बाद नीनवे तबाह हो जाएगा अब से चालिस दिन बाद नीनवे पूरी तरा तबाह हो जाएगा ये कौन है? अब से चालिस दिन बाद नीनवे पूरी तरा तबाह हो जाएगा बस चालिस दिन बाद बक्वास कर रहे है नीनवे को उस्राइली है इस्राइली लगता है कोई पागल है योहोवा ने ये कहा है इस शहर की दुष्टता सच्चे परमेश्वर की नदरों से नहीं छिपी है योहोवा ने ही ये संदेश भेजा है ये शहर पूरी तरा नाश हो जाएगा नीनवे पूरी तरा तबाह हो जाएगा ये बात सच्चे पर्मेश्वर यहोवा ने कही है 35 दिनों में बस 35 दिनों के अंदर नीनवे तबाह हो जाएगा नीनवे को तबाह कर दिया जाएगा ये शहर नाश हो जाएगा हम सब कुछ छोड़ के कैसे जा सकते हैं? अब हम क्या करें? ये तो इस्राइलियों के इश्वर यहोवा का नभी है क्या हम शहर छोड़ दे? अरे ऐसे किसे जा सकते हैं? शहर छोड़ दे हम? जाएगे कहां? ये शहर फूरी तरह नाश हो जाएगा देख अगर हमने पश्चताप किया तो शायद इसका भगवान हम पर रहम करें वो भविश्वक्ता कह रहा है कि 20 दिन के अंदर हमारा शहर नाश हो जाएगा सब लोगोंने टा टोड लिये हैं और वो वास कर रहे हैं वो उसके कहने पर कुछ भी करने को तयार है वो बस यहुआ को खोश करना चाहते है क्या यूना ने कहा ये सब करने को नहीं लोगों को लगता है कि उन्हें चेतावनी भी दी जा रही है और वक्त भी तो ये सब करने से शायद उसका ईश्वर उन्हें माफ कर दे और क्या जानते हो उसके बारे में हमारे खबरी ने उसकी बाते सुनी है, पता चला है कि वो शुरू में नीनवे आना ही नहीं चाहता था, इसलिए वो तर्शीश की तरफ जाने लगा, फिर उसे सबंदर में फेक दिया, कहता है कि यहवा ने एक मचली बेजी, जिसने उसे निगल लिया और फिर वो यहां आ गय दिमाग खराब है उसका, मुझे नहीं लगता, ये आदमी इसराइल के परमेशर का बंदा है वजूरू, जो अपनी चमतकार, अपनी ताकत और महांता के लिए मशूर है, मशूर होगा अपने देश में, अमारे तो अपने देपता हैं, वजूरू, पर यहोआ ही वो मिसर के देवताओं का नाम और निशान मिटा दिया, उनकी सेना को लाल सागर में डुबो दिया, ये वही इश्वर है जो जल प्रलल आया था, जिसके बारे में हमारे इतिहास में भी लिखा हुआ है, उसका क्रोध इसलिए भढ़का क्योंकि उस जमाने में लोग हिंसक हो ग तरफ से है, दस दिन के अंदर सच्चा परमेश्वर नीनवे को तभा कर देगा, ये परमेश्वर का फैसला है, इस शहर की दुष्टता सच्चे परमेश्वर की नजरों से नहीं छिपी है यहोवा ने ही ये संदेश भेजा है नीनवे तबाह कर दिया जाएगा ये शहर नाश हो जाएगा नीनवे के लोगो ये पैगाम ध्यान से सुनो ये राजा की तरफ से है राजा और उसके बड़े बड़े अधिकारियों ने ये फर्मान दिया है आदमी हो या जानवर गाय बैल हो या भेड भकरी कोई कुछ नखाए पानी की एक बून भी ना पिये और साब टाट ओडे लोग गिड़ गिड़ा कर परमेशर की दोहाई दें अपनी दुष्ट राहों से फिरें और दूसरों का बुरा करना छोड़ दें क्या पता सच्चा परमेशर अपने फैसले पर दोबारा गौर करें और अपनी जलजलाहट हम पर से हटा ले कि हम नाश ना हो जाएं और आप बॉर्वाब करिस्ते व्ल लेकरा लेशर के ऑाक्रें प्लाखी रिड़ मेंदले क्यड़! जो वाने ही ये संदेश्ट गदान। अब तक कुछ हुआ क्यों नहीं ? क्या यहोवन ने इन लोगों को माफ कर दिया ? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता वो अपना फैसला कैसे बदल सकता है ? ये लोग मेरे बारे में क्या सूचेंगे ? यही कि मैं जूटा हूँ ? मेरी भविशवान ये सची नहीं थी ? आखिर वही हुआ ना जो मैं अपने देश में रहते वक्त सोचा कता था ? इसलिए मैं तर्शीश भाग रहा था ? मैं जानता था कि तू खरुना करने वाला और दयालू पर मिश्वर है ? क्रोध करने में धीमा और अटल प्यार से भरपूर है ! मैं जानता था कि तू अपना मन बदल लेगा ! हे यहोवा ! महरबानी करके मेरी जान ले ले ! जीने से तो अच्छा है कि मैं मर जाओ ! क्या तेरा गुस्से से भड़कना सही है ? मुझे यहां से निकल जाना चाहिए ! रहम कर ! मत जा ! तू वाकई सच्चा इश्वर का बंदा है ! महरबानी करके रुट जा ! नहीं ! मैं एक पर भी नहीं हुआ ! हम तुझे एक पर भी नहीं हुआ ! कुछ भी नहीं हुआ ! कुछ भी लुझे लुट घयक तुछ कुछ बंदां कुछ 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 ठाओ करेखू है जर अपकार अेला के राचा तो तो निए, टृषिया तो भिए, प्मौशई भीड़ेंगा निएज़ाऊ तो, जिए अज़ादाब स्थोबिया तो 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 अचार कि लाँ, तो जो प्रिया हुआभावानगानगा हैं। झाल झाल के लगान ये बहिल कहा से है यहोवा को अभी मेरी बर्वा है यहोवा को अभी मेरी बर्वा है प्रेप्सप्रेदान आपानाओ पुटार से भाएंच रूम हम आपाना की पुटारावाँ आपाना रिए क्वेट कैसा बाला। वीजया वो ते दितारों पितारा पर एंद है, वीजया थेम्ड़ जानेटी लिए पाले टॉप है। है लोगतारा बन्यों है चानेटी लोगता है मुझानार जानेटी जीने से तो अच्छा कि मैं मर जाओ क्या घीये की बेल के लिए तेरा गुस्से से भड़कना सही है? हाँ मेरा भड़कना सही है मैं मर जाना चाहता हूँ जिस घीये की बेल के लिए ना तुने महनत की ना जिसे बढ़ाया जो एक रात में उगी और एक ही रात में मर गए उस पर तु तरस खा रहा है तो क्या मैं उस बड़े शहर नीनवे पर तरस ना खाऊँ जहां एक लाख भी सजास से भी जियारा लोग है जो सही गलत में फर्क तक नहीं जानते और जहां बहुत से जानवर भी है जहां बहुत से जानवर भी है जहां बहुत से जानवर भी है आप यो ना हो हाँ बेटा आप भी ने हमें बचाया ना नहीं यहोव ने बचाया है मैं तो बस उसका संदेश देने आया था शुक्रिया क्या कर रहे हो भाईया मैं लिख रहा था कि यहोव ने नीन्वे के लोगों पर और मुझ पर कितनी बड़ी दया की है यह लिखना आसान नहीं होगा ना? बिलकुल नहीं अब आगे क्या करोगे भाईया जो भी यहोव नुझ से कहेगा